तो पिछले एपिसोड में आपने देखा कि संभावना और बादल का विवाह हो चुका है। सभी लोग इस शादी से खुश हैं, लेकिन मेघना और गीता इस शादी से खुश नहीं हैं। वे लोग तो बस संभावना को परेशान करने के लिए नई नई तरकीब सोचा करते हैं। इसलिए जो साड़ी आकांक्षा देवी ने अपनी बहू के लिए भिजवाई थी, उस साड़ी पर दोनों दाग लगा देती हैं। बाद में साड़ी को छुपा देती हैं और इस बात का इल्जाम वो संभावना पर लगा देती हैं। अब आगे उस साड़ी वाली बात को एक दिन हो जाता है। बेटा क्या हुआ, साड़ी मिली क्या? नहीं माँ जी। तुमने वे साड़ी किसी को दे दी है क्या? नहीं माँ जी। छोड़ो, अभी मेरी बेटी की नई नई शादी हुई है, ज्यादा सवाल जवाब करना ठीक नहीं है, कहीं बात ना बिगड़ जाए। क्या हुआ माँ, आप क्या सोच रही हैं? कुछ नहीं बेटा, सब ठीक है। तभी वहाँ पर गीता आ जाती है। अरे संभावना बहू, जरा किचन में चलो, आज हम तुम्हारे हाथ का बना हुआ कुछ खाना चाहते हैं। भाई अब तुम्हारी सास तो बोलेगी नहीं, सोचा कि हम ही बोल दें। अरे लेकिन। अरे भाभी फिर क्या हुआ? अच्छा संभावना तुम बताओ, तुम नहीं चलोगी क्या? अरे आप ऐसा ना कहिए, मैं जरूर चलूंगी। अच्छा तो चलो फिर। वो किचन में जाते हैं जहाँ पर मेघना पहले से ही काम कर रही थी। ओहो मेघना, ऐसा क्या बनाया है जो इतनी खुशबू आ रही है, मुझे भी बता जरा। जी मैंने अभी बैंगन का भरता बनाया है। हे भगवान, अब मैं अपनी सास और बुआ सास को कैसे बताऊं कि मुझे तो तड़के की खुशबू से एलर्जी है और ऊपर से मुझे तो कुछ पकाना भी नहीं आता। हे भगवान बचा लीजिएगा आज। अरे संभावना क्या सोच रही हो, चलो तुम भी दिखाओ अपनी कलाकारी और बना दो कुछ अच्छा सा। अरे संभावना इतने बड़ी घर की बेटी है, उसे खाना बनाना थोड़ी ही आता होगा। हाँ बड़ी आई लाड साहब की बेटी। अरे नहीं आता तो हम सभी मिलकर सिखा देंगे, इसमें कौन सी बड़ी बात है। अच्छा ठीक है, मैं भी सिखाती हूँ संभावना को। मैंने छोले भिगो कर रखे थे, वही बनाने हैं आज। हाँ बहू। तो सभी लोग मिलकर संभावना को छोले की सब्जी बनाना सिखाते हैं। तो चलो संभावना, इसमें अब प्याज डाल दो। संभावना डरने लगती है। वो वो माँ जी। ओहो देवरानी जी डरिए मत, लाइए हम कर देते हैं। तो मेघना जैसे ही प्याज डालती है वैसे ही संभावना जोर जोर से खांसी करने लगती है। अरे बेटा क्या हुआ? वो माँ जी मुझे एलर्जी है छौके के धुएं से। हे भगवान, तुमने पहले बताना चाहिए था ना हमें। और तभी संभावना बेहोश हो जाती है। थोड़ी देर बाद डॉक्टर को बुलाया जाता है और डॉक्टर उसे चेकअप करके दवाइयाँ दे देता है। डॉक्टर साहब ये ठीक तो हो जाएगी ना?
हाँ, आप सभी को डरने की कोई जरूरत नहीं है, सब ठीक है। हाँ, लेकिन अगली बार से ध्यान रखिएगा, मामला सीरियस हो सकता है। ठीक है, तो अब मैं चलता हूँ।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, नमस्ते।
जी नमस्ते नमस्ते।
और तभी थोड़ी देर बाद बादल और उसका बड़ा भाई भी ऑफिस से आते हैं।
संभावना तुम ठीक तो हो ना?
अरे आप चिंता मत करिए, मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
अरे संभावना, तुम्हें किचन में जाने की क्या जरूरत थी?
मैं तो बस कुछ सीखने की कोशिश कर रही थी।
नहीं, तुम्हें कुछ पकाने बनाने की जरूरत नहीं है, हम तुम्हारे लिए नौकर रखवा लेंगे।
अरे हमने कहा ना कि परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है।
नहीं, बस तुम कोई भी काम नहीं करोगी अब से।
भाभी, बादल ने तुम्हारे लिए तो कभी नौकर रखने की बात नहीं करी, और देखो अपनी बीवी के आते ही कैसे बदल गया। हाँ वही तो मैं भी देख रही हूँ माँ जी। अरे लेकिन उसे एलर्जी भी तो है ना, इसलिए ही कह रहा है। अरे और तो बहुत से काम है, वो काम तो खुद कर सकती है ना। चढ़ाओ चढ़ाओ सिर पर, मैं भी बहू हूँ घर की, मैं घर का काम भी करती हूँ, लोगों के कपड़े भी सिलती हूँ। मम्मी पिज्जा खाने चलो ना। बेटा देख नहीं रहा मैं काम कर रही हूँ। वाह, आप तो बहुत अच्छी सिलाई करती हैं। हाँ, मैं फैशन डिजाइनर बनना चाहती थी, लेकिन घर की जिम्मेदारियां आ गई तो मैंने छोड़ दिया। अरे तो आप बिजनेस स्टार्ट कर सकती हैं, मैं मदद करूंगी आपकी। अच्छा ठीक है, ये तो बहुत अच्छी बात है। माँ मुझे पिज्जा खाना है। अरे आपके पास समय नहीं है तो मैं ही ले जाती हूँ बच्ची को। तभी तमन्ना भी वहाँ आ जाती है। अरे आज तो मेरी भी छुट्टी है, चलो भाभी मैं भी चलती हूँ। तो रायना, तमन्ना और संभावना रेस्टोरेंट जाते हैं। ये मेरा फेवरेट ईटिंग पॉइंट है। अच्छा तो ये बात है, तो कौन सा पिज्जा खाओगी रायना? तो सभी लोग पिज्जा ऑर्डर करते हैं और खाने लगते हैं। तभी संभावना नोटिस करती है कि एक औरत उन्हें बार बार देख रही है, लेकिन वह इस बात को नजरअंदाज कर देती है। चाची अब चलते हैं। भाभी जी चलिए, वैसे आज बहुत मजा आया है ना? हाँ ये तो है। और तीनों लोग वहां से चले जाते हैं। वहीं दूसरी ओर संभावना मेघना को पैसे देती है उसकी बुटीक के बिजनेस के लिए। जेठानी जी, मैं चाहती हूँ कि आप अपने सपनों को साकार करें। बहुत बहुत शुक्रिया देवरानी जी। बड़ी दोस्ती हो रही है दोनों में, इस दोस्ती को तो तोड़ना ही पड़ेगा। चाची जी मुझे स्कूल का बहुत सामान लाना है क्योंकि स्कूल में फंक्शन है, आप चलोगी मेरे साथ? हाँ बेटा चलो। आजकल मम्मी बहुत बिजी रहती हैं, उनके पास समय ही नहीं है ना, इसलिए मैंने आपसे पूछा। अच्छा हाँ, मम्मी को आप काम करने दीजिए, मैं हूं ना, हम चलते हैं। उस समय गीता और मेघना उन दोनों की बातें सुन रहे थे। दरअसल गीता ने जानबूझकर मेघना को उनकी बात सुनने के लिए बुलाया था। देखा, तेरी बेटी अब अपनी चाची की बहुत साइड ले रही है। आप चिंता मत करिए, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। ये समझती क्या है अपने आप को, मेरी बेटी को मुझसे दूर करना चाहती है। हाँ हाँ देखते हैं। तो इसके बाद से रायना अपनी चाची के साथ ज्यादा समय बिताती है और उन्हें बहुत अच्छा मानती है। वहीं मेघना अपना बुटीक के काम के कारण ज्यादातर बिजी रहती थी, इसलिए वह अपने बच्चे और अपने पति पर ज्यादा ध्यान नहीं दे पा रही थी। माँ आज मेरे स्कूल में फंक्शन है, आप चलेंगी ना? बेटा आज तो मुझे बहुत काम है। ठीक है, मैं चाची के साथ चली जाती हूँ। चल बेटा, मैं भी चलती हूँ तेरे साथ। चाची मुझे आइसक्रीम खानी है। तुम दोनों लोग जाओ बेटा, मैं यहीं टैक्सी के अंदर बैठकर इंतजार करती हूँ, ठीक है? तो दोनों आइसक्रीम लेने जाती हैं। भैया एक आइसक्रीम दीजिए तो। क्या आप ये एड्रेस मुझे बता सकती हैं? हाँ, यहाँ से लेफ्ट जाइए फिर राइट मुड़ जाइएगा। संभावना उस लेडी को एड्रेस बताने में बिजी हो जाती है कि तभी वहां पर एक बेकाबू वैन आती है और रायना को टक्कर मारने वाली होती ही है कि गीता जोर से चिल्लाती है, रायना!
रायना उस वैन से बचने की कोशिश करती है। वह बच तो जाती है, लेकिन वह गिर जाती है और उसके पैर में चोट आ जाती है। हे भगवान, ये क्या हो गया? तो वे तुरंत टैक्सी ड्राइवर के साथ मिलकर उसे हॉस्पिटल ले जाते हैं। वही गीता ने मेघना को फोन करके उसके कान भर दिए थे और संभावना के बारे में उल्टा सीधा कह दिया था। हे भगवान, मेरी बेटी को क्या हो गया? अभी आकर उस कलमुही को सबक सिखाती हूँ। हाँ, जल्दी से सबको लेकर आ जा तू। तो अगले एपिसोड में हम यह जानेंगे कि मेघना आखिर संभावना के साथ क्या करने वाली है।